हेलो नमस्कार डियर स्टूडेंट विलकम टू सक्सेज केरियर आज की इस वीडियो में आप लोग को CITS एडमिशन 2022 के बारे में बात करने वाले हैं यदि आप CITS एडमिशन 2022 में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या जानकारी होनी के यह सबसे पहले त फिर CITS का फार्म कब से भारा जाएगा एडमिशन 2022 में लेना चाहते हैं तो इसके लिए इंट्रेंस एक्जाम होगा ठीक है CITS एडमिशन की पूरी परकिरिया इस वीडियो में हम जानेंगे और साथ में CITS इंट्रेंस एक्जाम जो होता है यह कैसे होता है क्या-क्या-का यहां से question पूछे जाते हैं और साथ में यह भी बात करेंगे CITS कोर्स कितने दिनों का होता है तो इन सभी जितने भी यहां पर मैंने बताया आप लोगों इन सभी टापिक में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में तो वीडियो को अंतग बने रहेगा और अभी तक चैनल की पूरी जनकारी के लिए आप कोई भी ब्राउजर ओपेंड कर लिए ब्राउजर ओपेंड करने के बाद आप गूगल पर सर्च करेंगे गूगल पर यहां पर गूगल पर सर्च करिएगा succecarscarwer.co.in इसको सर्च करिएगा आपको सारी इनफार्मियसन आपकी तयारी के लिए मोक्तेस्ट ठीक है यही पर इसी वेबसाइट पर आप लोग को मिल जाएंगी ठीक देखें इस आफिशियल वेबसाइट पर आप आप आजाएंगे तो आपको अपनी तयारी के लिए इसमें आप लोग आईएगा और यहां पर CITS application farm 2022 दिया है इसको open करिएगा इस open करने के बाद इसको open कर लीजिएगा open करने के बाद देखिए सबसे पहले मैं आप लोग को बता दू CITS course होता क्या है तो यह एक आसान तरीका होता है जिसे कि आप आसानी से एक साल कोर्स करने के बाद आप आईटियाई में टीचर बन सकते हैं ठीक है तो CITS course क्या होता है यह आपको पता चल गया हो देखिए कि CITS online farm 2022 application farm 2022 ओपन हो गया इसको ओपन कर लिजेगा तो CITS course की तो आपको जानकारी होगी अब फार्म भरने के लिए यह qualification क्या चाहिए तो CITS में देखिए admission लेने के लिए आपकी जो qualification होनी चाहिए न यह qualification आपका या तो डिप्लोमा होना चाहिए या डिगरी होना चाहिए या आइटियाई होना चाहिए ठीक है आइटियाई आपका एंचिवीटी certificate होगा तो यह आप इस फार्म को भर सकते ह हो गया डिप्लोमा हो गया डिगीरी हो गया ठीक है यह आपके पास qualification है तो आप इसमें फार्म भर सकते हैं अब बात आती है फार्म कब से भरे जाएंगे देखें से के लिए लेजिबल आप इस फार्म को डाल सकते हैं ऐसार मतलब कभसे भरे जाएंगे आपके फार्म 2022 की फार्म जो कब से बहरा जाएगा यह मैं बता देना चाहता हूं आप लोग को देगे से फार्म 2022 की अप्लिकेशन फार्म के लिए जो इंपोर्टेंट है वो है अलाइन फ मैं आप लोग को फार्म भर के भी बताऊंगा कि आप लोग को फार्म कैसे बना है अब यह अनलाइन अप्लिकेशन इंट कब होगा तो जुलाई में स्टार्ट होगा और अगस्ट 2022 तक खतम हो जाएगा मुश्किल से मानकर चलिए कि आपका यह जो फार्म होता है 15-20 दिन के ल कि आप लोग का पेपर होता है न यह पेपर आप लोग का आईटी आई हो चाहें डिप्लोमा हो चाहें डिप्लोमा हो चाहें बीटेक हो बीटेक यानिकी डिग्री वाले हैं इनके लिए जो कोस्टन बनते हैं न टोटल सो कोस्टन आते हैं सो कोस्टन में से मैं यहां पे लि करते हैं जैसे फीटर टर्नर मसिनिस्ट एलेक्टिसियन वेल्डर जो भी ट्रेट के लिए आप एप्लाई करेंगे से आई टीएस में फार्म भरेंगे उससे 75 कोश्चन आई टी लेवल के कोश्चन मतने हैं बिल्कुल इसके लिए मैं इसी चैनल पर आप लोगों बहुत से से कशिस की इंट्रेंस लिए पर दिया हुआ है आप लोग देख सकतें और पचीछ जो कोश्चन होते हैं यह एंब सेंयाओर कैसे से दोनों मिला कर 220 और 9 स हो गया see ठीक तो CITS प्रवेस परिक्षा आपको पता हो गया कैसे कोश्चन आते हैं 75 जो कोश्चन टेक्निकल होते हैं और 25 जो कोश्चन होते हैं अब यह परिक्षा जो होती है आप लोग की CBT exam होती है ना computer based test होता है CBT exam होता है इसके लिए मैंने इसी website मोक टेस्ट दे रखा है आप लोग को जो की CBT के लिए बना रखा है तो आप लोग इंटरेंस exam की successcareer.co.in पर अपनी तयारी कर सकते हैं अब देखें CITS प्रवेश परिक्षा में आपके center total इंडिया में पूरे 26 जगा पे CITS इंटरेंस exam के center बनते हैं जिसे अगरतला हो गया, इलहाबाद हो गया, बैंगलूरू हो गया, कैलिकाट हो गया, चेन्ने ही हो गया, देहरादुन हो गया अब बात करते हैं CITS कोर्स कितने दिने कोई आती है CITS कोर्स कितने दिन अगो आता है, तो यह एक साल का कोर्स होता है, जिसमें आप लोग को CITS क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम के ताथ आपको एक सर्टिफिकेट, इंस्ट्रक्टर सर्टिफिकेट मिल जाता है, जिसे आप ITI में टीचर आसानी से बन जाते हैं अब CITS admission की आप लोग की पूरी यही जानकारी थी और अन्या information में आप लोग को बता देना चाहता हूं कि यहाँ पे आप लोग को फार्म बनने के लिए फीस भी लगती है, ठीक है, उसकी फीस कितनी होती है, तो CITS entrance exam की फार्म की फीस जो होती है, यह STSC वालों के लिए 300 और OBC और General के लिए 500 रुपे होता है, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा देना चाहता हूं, देखिए, STSC वालों के लिए 300 रुपे और OBC और General वालों के लिए 500 रुपे, उसके बाद आप लोग का जब admission मिलता है, तब कितना रुपे लगेगा, तो देखिए, admission के समय आप ज्यादा फीस नहीं होता है, यह admission fees है, General fees structure for NHTI, आप लोग का admission fees, total 100 रुपे लगेगा, OBC जनरल वालों के लिए, STSC वालों के लिए 25 रुपे, registration fees यहाँ पर government deputy के लिए कुछ नहीं लगेगा, General OBC से 50 रुपे इनके नहीं नहीं, total आप मान लिए हाफियली, आप लोग का 1520 र 49 रुपे के आसपास आती है, पूरा आप लोग का खर्चा, ठीक है, CITS made mission का, उसके बाद अलग से आप लोग को 15 से 25 रुपे अलग-अलग location के हिसाब से यह खाने के लगते हैं, जो मंतली चार्ज होते हैं, यदि आप हास्टल में रहेंगे तो, तो खाने का तो private होता है, यह आपको तो खाना रहेंगे, तो खाना ही पड़ेगा, बाकी हास्टल की जो फीस होती है, CITS में वो बहुत कम होती है, लगबग मान के चलिए कि एक साल में आप लोग को टोटल 1200 रुपे देने पड़ता है, 1200 रुपे आप लोग का, 1200 रुपे आप लोग का लगेगा हास् आप लोग को मिल जाएगा, एक रूम मिल जाएगा, एक रूम में दोलर के रहते हैं, तो यह बहुत आसानी हो जाती है, और अब बात आती है कि आप CITS में किस किस ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो देखिए हाँ पे टोटल में ने दिखा दिया है, यह सभी ट्र से होंगे, जैसे आप ITI जिस ट्रेड से किया होंगे, उसी ट्रेड से अप्लाई करेंगे, डिप्लोमा आप जिस छेतर से किया है, जैसे आप मेकेनिकल से किया हुआ है, तो मेकेनिकल रिलेटेड ट्रेड आप कोई भी यहां भर सकते हैं, जैसे कारपेंटर, फीटर, टर्नर मेकेनिकल वाले वेल्डर डाल सकते हैं फिर आप मेकेनिक मोटर वहिकल डीजल मेकेनिक मेकेनिकल वाले डाल सकते हैं तो डिप्लोमा जिस छेत्र में आपका उसी छेत्र में आप डाल सकते हैं जिस छेत्र में किया हैं उसी छेत्र में कोई एक आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं और किसी तरह क्वेरियों तो कमेंट बाक्स में जरूर पुछेगा और यदि आपको परसनल मैसेज करना होगा तो आप मुझे एक तरह करीयम से करेंगे तेसे करेंगे अबूस करेंगे अंगेना ही थेंक्स पर वाचिंग करते हैं वे अगैस